नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS studies पे। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं जो कि है 2000 स्टैटिक GK part 17 video. तो हमने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं। ये सभी वही क्वेश्चंस हैं जो हर साल किसी न किसी एग्जाम में आते रहे हैं। दोस्तों बाकी के पार्ट जो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। टोटल मिलाकर 80 पार्ट में ये सीरीज कंप्लीट होगी। अगर आपने ये सारे पार्ट ध्यान से पढ़ लिए तो आपको एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे वो सारे मेरी वीडियो से ही होंगे। हर पार्ट में हमने 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं ताकि वीडियो के साथ ही साथ आपको क्वेश्चंस अच्छी तरीके से तैयार हो जाएं। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं हम अपनी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, the Karaikal bird sanctuary is situated in which state. Karaikal bird sanctuary जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटका और तमिलनाडु। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा तमिलनाडु। जो करिकली बर्ड सेंचुरी जो है वो लोकेटेड है तमिलनाडु में। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The Padhar dance is a popular folk dance form of which state. Padhar dance जो है वो कौन सी स्टेट का एक पॉपुलर फोक डांस है? तो हमारे ऑप्शन है मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा गुजरात। पधर डांस एक पॉपुलर फोक डांस है गुजरात स्टेट का, जो कि परफॉर्म किया जाता है पधर के द्वारा, जो कि एक फिशरमैन की कम्युनिटी है गुजरात में। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। What is the currency of Malaysia? Malaysia country जो है उसकी करेंसी क्या है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे रिंगिट, लीरा, रुफिया और टुगरिक। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा रिंगिट। जो मलेशिया जो कंट्री है उसकी जो करेंसी है वो है रिंगिट। और दोस्तों मलेशिया की जो कैपिटल है वो है कुआलालंपुर। कुआलालंपुर है मलेशिया की कैपिटल। तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the given days is observed annually on 18 April? 18 अप्रैल जो है उसको कौन सा दिन मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे World AIDS Vaccine Day, World Heritage Day, World Milk Day, World Senior Citizen Day. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा वर्ल्ड हेरिटेज डे। 18 अप्रैल को हर साल मनाया जाता है वर्ल्ड हेरिटेज डे। और दोस्तों वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे जो होता है ये मनाया जाता है 18 मई को। और जो वर्ल्ड एड्स डे होता है वो मनाया जाता है 1 दिसंबर को। वर्ल्ड मिल्क डे जो होता है वो मनाया जाता है 1 जून को। और वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे जो होता है ये मनाया जाता है 21 अगस्त को। डेज के ऊपर क्वेश्चंस काफी बार पूछे जा चुके हैं और हर साल पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके किसी भी एग्जाम के लिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है।
Unstoppable my life so far is a book written by. Unstoppable my life so far जो बुक है वो किसने लिखी है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे Ricky Ponting, Sania Mirza, Maria Sharapova, Carolina Marin. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा Maria Sharapova. Unstoppable my life so far book जो लिखी है वो लिखी है मारिया शरापोवा ने, जो कि एक रशियन प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा कि मारिया शरापोवा जो है वो कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो वो है टेनिस से रिलेटेड। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। The Lakhari valley wildlife sanctuary is situated in which state? Lakhari valley wildlife sanctuary जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, असम और उड़ीसा। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा Orissa. Lakhari valley wildlife sanctuary जो है वो लोकेटेड है उड़ीसा में। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। आइडेंटिफाई the incorrect option, इनमें से कौन सा ऑप्शन गलत है? तो दोस्तों हमारे ऑप्शन है Sardar Sarovar hydro electric power plant Gujarat, Sutlej river, Indira Sagar hydro electric power plant Madhya Pradesh Narmada, Tehri hydro electric power plant Uttarakhand Bhagirathi, Shivanasamudra hydro electric power plant Karnataka Kaveri. तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको पता चल गया होगा कि चारों ये जो पावर प्लांट्स है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पावर प्लांट्स हैं इंडिया के, इनके ऊपर कोई ना कोई क्वेश्चन आता रहा है और आएगा भी। तो दोस्तों जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो है Sardar Sarovar hydro electric power plant Gujarat Sutlej. ये ऑप्शन गलत है। Sardar Sarovar hydro electric power plant जो है वो गुजरात में तो है, लेकिन वो कौन सी रिवर के अक्रॉस है? तो वो है नर्मदा रिवर के अक्रॉस। और दोस्तों बाकी के जो तीनों ऑप्शन है ये दो तीनों ऑप्शन हमारे सही हैं। Indira Sagar hydro electric power plant जो है वो है मध्य प्रदेश में और वो कौन सी रिवर के अक्रॉस है? तो वो है नर्मदा रिवर के अक्रॉस। जो टेहरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है वो है उत्तराखंड में और कौन सी रिवर के अक्रॉस है? वो है भागीरथी रिवर के अक्रॉस। और शिवना समुद्र हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट जो है वो कर्नाटका में है, कावेरी रिवर के अक्रॉस। ये चारों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पावर प्लांट्स हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। The Mahakali lake is located in which state of India? Mahakali lake जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे बिहार, वेस्ट बंगाल, हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु। तो हमारा करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश। महाकाली लेक जो है वो लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। Jabalpur in Madhya Pradesh is situated along the bank of the river. Jabalpur जो कि एक सिटी है मध्य प्रदेश में, वो कौन सी रिवर के अक्रॉस है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे गोदावरी, सतलुज, झेलम और नर्मदा। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा नर्मदा रिवर। जबलपुर जो कि एक सिटी है मध्य प्रदेश में, वो लोकेटेड है नर्मदा रिवर के अक्रॉस। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
The Shri Sita Ramachandra Swamy temple is situated in which state? Shri Sita Ramachandra Swamy जो टेम्पल है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। हमारे ऑप्शंस हैं गुजरात, असम, तेलंगाना और उड़ीसा। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा तेलंगाना। जो श्री सीता रामस्वामी जो टेम्पल है वो कौन सी स्टेट में है? वो है तेलंगाना में। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। Deepika Kumari is related with which sports? Deepika Kumari कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं? तो हमारे ऑप्शंस होंगे शूटिंग, जेवलिन थ्रो, बैडमिंटन और आर्चरी। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा आर्चरी। स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, एक ना एक क्वेश्चन स्पोर्ट्स पे जरूर आता है। तो दीपिका कुमारी जो है वो किससे रिलेटेड है? वो है आर्चरी से रिलेटेड। आर्चरी होता है तीरबाजी, तीरबाजी को कहते हैं आर्चरी। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The Moti Bagh cricket stadium is located in which of the following state? Moti Bagh cricket stadium जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। हमारे ऑप्शन हैं गुजरात, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा गुजरात। मोती बाग क्रिकेट स्टेडियम जो है वो लोकेटेड है गुजरात में। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। National cancer awareness day is observed annually on. National cancer awareness day जो मनाया जाता है वो कौन से दिन मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे अगस्त 11, नवंबर 7, फरवरी 12 और मई 26। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा 7 नवंबर। हर साल नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया जाता है 7 नवंबर को। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। Ojapali is the traditional folk dance of which state? Ojapali जो है वो कौन सी स्टेट का एक पॉपुलर ट्रेडिशनल फोक डांस है? तो दोस्तों हमारे ऑप्शंस होंगे गोवा, मिजोरम, असम और केरला। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है असम। ओजपली जो है, जो कि एक ट्रेडिशनल फोक डांस है, वो कौन सी स्टेट का है? वो है असम स्टेट का। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Identify the incorrect pair of national park and its respective state. इनमें से कौन सा नेशनल पार्क गलत है according to his respective state? तो दोस्तों हमारे ऑप्शंस होंगे Vansda national park Gujarat, Kishtwar national park Orissa, Kalesar national park Haryana, Inderkilla national park Himachal Pradesh. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा किश्तवाड़ नेशनल पार्क उड़ीसा। ये जो ऑप्शन है वो हमारा ऑप्शन गलत है। बाकी के तीनों ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है वो लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर में। तो दोस्तों बाकी के जो तीनों ऑप्शन हैं, वंसदा नेशनल पार्क जो है वो कहाँ लोकेटेड है? वो है गुजरात में। कालेसर नेशनल पार्क जो है वो है हरियाणा में और इंद्रकिला नेशनल पार्क जो है वो है हिमाचल प्रदेश में। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है।
Identify the correct answer with respect to the option given below. इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो दोस्तों देख लेते हैं हमारे ऑप्शन क्या क्या हैं। International Renewable Energy Agency Abu Dhabi UAE, International Chamber of Commerce Paris France, International Council on Monuments and Sites Paris France, या फिर ऑल are correct. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑल are correct. जो इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? वो है अबू धाबी में। इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? वो है पेरिस फ्रांस में। International Council of Monuments and State Sites जो है उसका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया है किसी भी एग्जाम के लिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। Koyna hydro electric power plant is located in which state? Koyna hydro electric power plant जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके किसी भी एग्जाम के लिए। तो दोस्तों देख लेते हैं हमारे ऑप्शंस क्या क्या हैं। हमारे ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, उड़ीसा, केरला और उत्तराखंड। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा Maharashtra. Koyna hydro electric power project एक largest completed hydro electric power plant है इंडिया का। ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है जिसमें कि 4 डैम्स हैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। When is the World Music Day observed? World Music Day जो होता है वो हर साल कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे अगस्त 12, मार्च 20, जून 21, दिसंबर 21। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा जून 21। 21 जून को हर साल क्या मनाया जाता है? World music day. तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। The International Union for Conservation of Nature is in which country? International Union for the Conservation of Nature जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कौन सी कंट्री में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे London United Kingdom, Paris France, the Hague Netherland, Gland Switzerland. तो दोस्तों ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड काफी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इसका आंसर होगा Gland Switzerland. International Union for Conservation of Nature एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काम करती है नेचर को कंजर्व करने में और suitable use of nature resources, जिसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। The Chowmahalla Palace is situated in which city? Chowmahalla Palace जो है वो कौन सी सिटी में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे हैदराबाद, जयपुर, कोलकाता और कोची। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा हैदराबाद। चौमहला पैलेस जो है ये एक पैलेस है जो कि है निजाम्स ऑफ हैदराबाद स्टेट का, जो कि लोकेटेड है हैदराबाद स्टेट में। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है।
The Govind Sagar lake is located in which state? Govind Sagar lake जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। हमारे ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। गोविंद सागर एक मैन मेड रिजर्वर है जो कि लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में, जो कि बना हुआ है सतलुज रिवर के अक्रॉस। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। Shri Guru Ramdas Ji international airport is situated in which city? Shri Guru Ramdas Ji international airport जो है वो कौन सी सिटी में है? तो हमारे ऑप्शंस होंगे अमृतसर, पटना, चंडीगढ़ और अहमदाबाद। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा अमृतसर। श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो लोकेटेड है अमृतसर में। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The World Tourism Organisation is located in. World Tourism Organisation जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों हमारे ऑप्शंस होंगे Bern Switzerland, Rome Italy, Geneva Switzerland, Madrid Spain. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा Madrid Spain. World Tourism Organisation जो है उसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड स्पेन में। जो भी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको पता होने चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The Vikramshila wild life sanctuary is situated in which state? Vikramshila wild life sanctuary जो है वो कौन सी स्टेट में है? तो दोस्तों एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। हमारे ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश और नन ऑफ these. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा नन ऑफ these. जो Vikramshila Gangetic dolphin wild life sanctuary है वो लोकेटेड है जबलपुर डिस्ट्रिक्ट बिहार में। तो दोस्तों ये कौन सी स्टेट हो गई? ये हो गई बिहार में। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों ये क्वेश्चन हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए और अच्छे से अच्छी वीडियो ला सकें। तो देख लेते हैं हमारा आखिरी क्वेश्चन क्या है। हमारा आखिरी क्वेश्चन है who is the current defence secretary of India? India के जो करंट डिफेंस सेक्रेटरी हैं उनको कौन है? तो दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये आपके एग्जाम के लिए। जो इंडिया के करंट डिफेंस सेक्रेटरी हैं वो हैं, हमारे ऑप्शंस हैं संजय मित्र, सुभाष चंद्र गर्ग, अजय कुमार और शशांक प्रिया। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर होगा Ajay Kumar. Defence secretary administrative head जो होते हैं वो होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का। और दोस्तों ये जो पोस्ट होती है ये सिर्फ किसको दी जाती है? ये दी जाती है जो सीनियर आईएएस ऑफिसर होते हैं उनको ही हेड, वो ही हेड कर सकते हैं इस पोस्ट को। और दोस्तों अजय कुमार जो है वो अभी करंट के जो प्रेजेंट डिफेंस सेक्रेटरी हैं वो है अजय कुमार। और इनसे पहले जो डिफेंस सेक्रेटरी थे वो कौन थे? वो थे संजय मित्र। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।